हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Tasty Uploads में स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ tricolor fruit trifle की रेसिपी। तो ये बहुत ही इजी रेसिपी है, लेकिन ये रेसिपी मैंने बहुत ही स्पेशल ओकेशन के लिए बनाई है। परसों इंडिपेंडेंस डे है, ये तो हम सब जानते हैं, लेकिन उसे और भी ज़्यादा स्पेशल बनाने के लिए आप ये रेसिपी अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही कम टाइम में बन के रेडी हो जाएगी, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं कि ये tricolor fruit trifle हमें कैसे बनाना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बोल में कीवी को छोटे-छोटे पीसेस में कट करके रख लिया है। कीवी को सबसे पहले छील लेंगे और उसके बाद में इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चम्मच पिसी हुई चीनी। चीनी हम यहाँ पर इसीलिए डाल रहे हैं कि कीवी में जो हल्का खट्टापन होता है वो दूर हो जाएगा और कीवी में एक स्वीटनेस आ जाएगी, खट्टी नहीं लगेगी कीवी। इसके बाद में मैंने यहाँ पर ट्राइफल बनाने के लिए एक पुडिंग ग्लास लिया हुआ है। आप सिंपल ग्लास जो घर में होते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अब हम सबसे पहले एक लेयर देंगे कीवी की। अगर आपके पास कीवी ना हो या आपको कीवी खाना ना पसंद हो तो आप इसकी जगह पर कोई भी ग्रीन कलर का फ्रूट यूज़ कर सकते हैं। लाइक आप ग्रेप्स यानी कि आप अंगूर भी यूज़ कर सकते हैं कीवी की जगह पर। मैंने यहाँ पर कीवी यूज़ की है। तो ये देखिए नीचे ये ग्रीन लेयर आ चुकी है। अब वाइट लेयर के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ व्हिप्ड क्रीम। तो व्हिप्ड क्रीम बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों, लेकिन अगर आपको नहीं पता है कि व्हिप्ड क्रीम कैसे बनानी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपके लिए इसकी रेसिपी ज़रूर अपलोड करूंगी। अब मैंने यहाँ पर बनाना के यानी कि केला के पतले पतले स्लाइसेस कट करके रख लिए थे, तो ये स्लाइसेस भी लगा देंगे हम इसमें। ये है हमारा सेकंड फ्रूट जो कि हम इस ट्राइफल में यूज़ कर रहे हैं। तो पतले पतले ही कट किए थे मैंने ये स्लाइसेस। थोड़ी सी और व्हिप्ड क्रीम लगाएंगे इसके ऊपर, जिससे कि ये बिल्कुल कवर हो जाए और जो ये सेंटर की लेयर है ये वाइट ही दिखनी चाहिए। तो इसे अच्छे से कवर कर देंगे। तो ये लीजिए सेकंड लेयर भी रेडी हो चुकी है।
फ्रेंड्स, अब थर्ड लेयर के लिए मैं यहाँ पर जो थर्ड फ्रूट ले रही हूँ वो है हमारा एक ड्राई फ्रूट। तो वो ड्राई फ्रूट जो कि मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ उसका नाम है एप्रीकोट। तो एप्रीकोट आपको किसी भी फ्रूट शॉप पर इजीली मिल जाएगा। उसे मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। हम जो अपनी थर्ड लेयर देने वाले हैं सैफरन कलर के लिए वो हम एप्रीकोट से देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह पर ऑरेंजेस या फिर किसी भी ऑरेंज कलर के फ्रूट का यूज़ कर सकते हैं अपनी पसंद के अनुसार। तो इसे अच्छे से एक लेयर दे देंगे ऑरेंज कलर के लिए। अब इसे थोड़ा सा और गार्निश करेंगे। उसके लिए मैं यहाँ पर इसके सेंटर पर थोड़ी सी ये व्हिप्ड क्रीम लगाऊंगी और इस पर हम थोड़े से काजू और पिस्ता से इसे गार्निश कर देंगे, जिससे कि इसका टेस्ट भी बेहतर हो जाएगा और लुक और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। तो मैंने यहाँ पर इसे काजू और पिस्ता से गार्निश किया है। आप कोई भी ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हैं अपनी पसंद से। तो ये लीजिए, हमारा ट्राई कलर फ्रूट ट्राइफल बनके तैयार है। बहुत ही कम टाइम में बनने वाला डेजर्ट है, इंडिपेंडेंस डे का ओकेशन है, तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही कम टाइम में रेडी हो जाएगी। इसे चिल्ड सर्व करें, खाने का मज़ा और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और अगर आप ये रेसिपी ट्राई करें तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.